नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है सात अप्रैल शुक्रवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पीएम मोदी को पत्र लिखा है। सीएम गहलोत ने किसानों को फसल खराबे में त्वरित राहत देते हुए एसडीआरएफ सहायता का पीएम फसल बीमा योजना में समायोजन समाप्त करने की मांग की है। गहलोत ने पत्र लिखकर भारत सरकार द्वारा अक्टूबर 2022 में जारी किए गए नियमों में एसडीआरएफ से किसानों को फसल खराबे के लिए दी जाने वाली सहायता राशि को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में मिलने वाली राशि के साथ समायोजन को समाप्त करने का आग्रह किया है। मुख्यमंत्री ने इसमें लिखा है कि किसानों को फसल खराबे के लिए त्वरित सहायता नहीं मिल पा रही है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से किसानों को आपदाओं के दौरान मिलने वाली बीमित राशि की गणना करना एक जटिल एवं लंबी प्रक्रिया है। इससे एसडीआरएफ सहायता देने में विलंब होता है, जबकि किसानों को फसल खराबे के तुरंत बाद अगले फसल के लिए रकम जुटानी होती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इकहत्तर हजार युवाओं को सरकारी नौकरियों का नियुक्ति पत्र देने जा रहे हैं। इनमें सबसे ज्यादा नियुक्ति पत्र रेलवे की सरकारी नौकरियों के लिए दिए जाएंगे। पीएम मोदी 13 अप्रैल 2023 को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से इकहत्तर हजार रिक्त पदों पर भर्तियों के लिए नियुक्ति पत्र देंगे। यह आयोजन देश भर के 45 जगहों पर आयोजित किया जाएगा। युवाओं को बेसब्री से इस दिन का इंतजार है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इससे पहले भी पीएम मोदी इस तरह के कई रोजगार मेलों में नौकरियों के लिए नियुक्ति पत्र दे चुके हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने पिछले साल धनतेरस पर बेरोजगार युवाओं को सरकारी नौकरी देने की घोषणा की थी। मोदी सरकार ने घोषणा की है कि इस साल के अंत तक 10 लाख सरकारी नौकरियां दी जाएंगी। राजस्थान हाईकोर्ट में गुरुवार को गुर्जर आरक्षण मामले में सुनवाई हुई। साल 2007 में गुर्जर आरक्षण का मामला सामने आया था। इस दौरान कई जगह रेल पटरी व सड़क जाम करने का मामला सामने आया था। मामले में हाईकोर्ट में गुरुवार को सुनवाई हुई। हाईकोर्ट की ओर से राज्य सरकार की अवमानना याचिकाओं को खारिज किया गया है। साथ ही हाईकोर्ट ने उस समय स्वप्रेरित प्रसंज्ञान लिया है, उसे भी निस्तारित कर दिया है। जस्टिस महेंद्र गोयल की एकलपीठ ने निस्तारण के आदेश दिए हैं। राजस्थान के हरित क्षेत्र में वृद्धि करने के मकसद से राजस्थान की गहलोत सरकार और फ्रांस डेवलपमेंट एजेंसी के मध्य एक समझौता हुआ है। इसके तहत फ्रांस की एजेंसी के सहयोग से प्रदेश के तेरह जिलों में लाखों की संख्या में पौधे लगाए जाने की योजना है। मुख्य सचिव उषा शर्मा ने कहा है कि फ्रांस डेवलपमेंट एजेंसी के सहयोग से क्रियान्वित होने वाली राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता विकास परियोजना के अंतर्गत वृहद स्तर पर वृक्षारोपण किया जाएगा, जिससे प्रदेश के हरित क्षेत्र में वृद्धि होगी। राजस्थान में लाइसेंस व वाहनों की आरसी के लिए बार बार आरटीओ व डीटीओ कार्यालय के चक्कर काटने से मुक्ति मिलने वाली है। जल्द ही आप खुद लाइसेंस व आरसी को ई आधार की तरह डाउनलोड कर पाएंगे। लाइसेंस और आरसी के स्मार्ट कार्ड बंद कर दिए जाएंगे। यदि कोई व्यक्ति चाहेगा तो आधार की तरह ही ई मित्र केंद्र से लाइसेंस का प्रिंट निकलवा सकेगा। इस बदलाव से लाइसेंस की फीस कम होगी। अभी तक लाइसेंस के स्मार्ट कार्ड के लिए दो सौ रुपये फीस के लिए लिए जाते हैं। नई व्यवस्था लागू होते ही दो सौ रुपये फीस कम हो जाएगी।
केंद्र सरकार ने गुरुवार को ऑनलाइन गेमिंग के लिए नए नियम जारी किए। इनमें सट्टेबाजी और दाव लगाने वाले किसी भी खेल को बैन किया गया है। साथ ही मल्टीपल सेल्फ रेगुलेटरी संगठनों के लिए एक फ्रेमवर्क तय किया गया है। आईटी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि दाव लगाने या सट्टेबाजी में शामिल ऑनलाइन गेम ऑपरेट करने वालों को इन नए ऑनलाइन गेमिंग नियमों का पालन करना होगा। इसके लिए उन्हें पहले से अनुमति लेनी होगी। अलवर व सीकर एसीबी ने गुरुवार दोपहर को मुंडावर में दो महिला सुपरवाइजर को रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार कर लिया। दोनों पोषाहार के बिल पास करने के लिए आंगनबाड़ी कार्यकर्ता से रिश्वत लेने का दबाव बनाते आ रही थी। एसीबी ने सत्यापन कर दोनों को ट्रैप किया है। एसीबी के अधिकारी ने बताया कि महिला सुपरवाइजर सुशीला देवी ने पोषाहार के बिल पास करने के लिए आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से 15 परसेंट कमीशन मांग रही थी। पिछले काफी महीनों का बिल पास करने की एवज में छब्बीस हजार रुपए की रिश्वत मांगी, जिसकी पुष्टि के बाद एसीबी ने मुंडावर में महिला बाल विकास परियोजना के कार्यालय से सुपरवाइजर को गिरफ्तार कर लिया। राजस्थान की सबसे बड़ी भर्ती परीक्षा का रिजल्ट इसी महीने जारी हो जाएगा। शिक्षक भर्ती के अड़तालीस हजार पदों पर एक लाख कैंडिडेट को पास किया जाएगा। राजस्थान राज्य कर्मचारी चयन बोर्ड ने इसकी तैयारियां पूरी कर ली है। 24 फरवरी से 11 मार्च के बीच अलग अलग चरणों में अड़तालीस हजार पदों पर यह परीक्षा हुई थी। अब दोगुने कैंडिडेट को पास कर मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। बोर्ड के चेयरमैन हरिप्रसाद शर्मा ने बताया कि हमने पूरी तैयारी कर ली है। परीक्षा परिणाम किसी भी स्थिति में इसी महीने में जारी कर दिया जाएगा। रिजल्ट जारी होने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। इस प्रक्रिया में जो अभ्यर्थी तय नियमानुसार शैक्षणिक योग्यता और नियमों को पूरा नहीं करते होंगे, वे अपने आप ही बाहर हो जाएंगे। राजधानी जयपुर के जामडोली स्थित केशव विद्यापीठ में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े सक्रिय संगठन राष्ट्रीय सेवा भारती का सात से नौ अप्रैल तक सेवा संगम का आयोजन होगा। अप्रैल को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघचालक मोहन भागवत संगम का उद्घाटन करेंगे। सेवा संगम में देश भर से करीब तीन हजार से ज्यादा प्रतिनिधि भाग लेंगे। नाथद्वारा में रसराज प्रभु श्रीनाथ जी की धरा पर नटराज की तीन सौ इक्यावन फीट की प्रतिमा बनने के बाद अब अंजनी के लाल हनुमान जी की अलौकिक भाव की प्रतिमा प्रभु श्रीनाथ जी की नगरी में स्थापित होगी। इसका भूमि पूजन हनुमान जन्मोत्सव के अवसर पर गुरुवार को किया गया। राजस्व में बढ़ोतरी के लिए राजस्थान बोर्ड ऑफ मुस्लिम के अधीन सीधी संपत्तियों पर अतिक्रमण करने वाले भूमाफियाओं के खिलाफ कार्यप्रणाली में बदलाव करेगा। बोर्ड के अधिकारियों के मुताबिक जयपुर में दिल्ली रोड सहित अन्य जगहों की संपत्तियों पर लंबे समय से काबिज किराएदारों से समझाइश कर किराया जमा करवाने की गुहार लगाई गई है। कुछ जगहों पर अब भी लाखों रुपयों का किराया बकाया चल रहा है। इसके लिए वक्फ बोर्ड ने किराएदारों को मार्च के अंतिम सप्ताह तक का अल्टीमेटम दिया था। इसके बाद बोर्ड बेदखली की कार्रवाई करेगा।
आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने गुरुवार को बताया कि बैंकों की प्री अप्रूव्ड क्रेडिट लाइसेंस से यूपीआई को जोड़ा जाएगा। वहीं आरबीआई और National Payment Corporation of India UPI arrangement के लिए कई देशों के साथ चर्चा भी कर रहे हैं। इससे यूपीआई के फुटप्रिंट में इजाफा होगा। आरबीआई गवर्नर ने गुरुवार को मॉनेटरी पॉलिसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये बात कही। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा स्वायत्त शासन विभाग के राजस्व अधिकारी ग्रेड द्वितीय, अधिशासी अधिकारी ग्रेड चतुर्थ एवं सहायक अभियंता सिविल पदों की परीक्षाओं में संशोधन का अवसर दिया गया है। आज सात अप्रैल से 16 अप्रैल 2023 तक अभ्यर्थी का नाम, पिता का नाम, फोटो, जन्मतिथि तथा जेंडर के अतिरिक्त सभी प्रकार के संशोधन ऑनलाइन किए जा सकेंगे। आयोग सचिव एच एल अटल ने बताया कि राजस्व अधिकारी ग्रेड द्वितीय एवं अधिशासी अधिकारी ग्रेड चतुर्थ की परीक्षा 14 मई 2023 को आयोजित की जानी है। राजस्थान में अगले महीने ग्रामीण एवं शहरी सरकारों में खाली पड़ी सीटों पर उपचुनाव करवाए जाएंगे। राज्य निर्वाचन आयोग ने इसके लिए प्रोग्राम जारी किया है। ये चुनाव नगरीय निकायों, जिला परिषद, पंचायत समिति एवं ग्राम पंचायत में खाली पड़े वार्डों और सरपंच, उप सरपंच के पदों पर होंगे। मुख्य निर्वाचन अधिकारी चित्रा गुप्ता ने बताया कि 12 जिलों की चौदह नगर पालिकाओं में खाली पड़े चौदह वार्डों के अलावा अजमेर, झालावाड़, डूंगरपुर और भरतपुर जिला परिषद के एक एक वार्ड में चुनाव करवाए जाएंगे। इसी तरह अलग अलग जिले की पंचायत समितियों में खाली पड़े कुल 24 वार्डों, 48 ग्राम पंचायत के सरपंच पदों, सत्तावन ग्राम पंचायत के उप सरपंच पद और चार सौ इकहत्तर वार्ड पंच के लिए चुनाव होंगे। उन्होंने बताया कि नगरीय निकाय में खाली वार्डों पर चुनाव के लिए अधिसूचना 21 अप्रैल को जारी की जाएगी और 25 अप्रैल तक नामांकन पत्र भरे जाएंगे। वोटिंग 7 मई को करवाई जाएगी और रिजल्ट 8 मई को मतगणना के बाद जारी किया जाएगा। राजस्थान सरकार की मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना से टोंक के किसानों को प्रदेश में सबसे ज्यादा फायदा मिला है। फरवरी में इस योजना का फायदा जिले के पचानवे पॉइंट तेरह प्रतिशत किसानों को मिला है, जो प्रदेश के सभी जिलों में सबसे ज्यादा है। इस रैंकिंग में टोंक के बाद सिरोही, जयपुर, चित्तौड़गढ़ और पाली का स्थान रहा है। इस रैंकिंग में टोंक जिला जनवरी में दूसरे पायदान पर था। जयपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के एससी सतीश गुप्ता ने बताया कि टोंक जिले में ग्रामीण सामान्य कृषि उपभोक्ता की तादाद उन्नीस हजार नौ सौ चौबीस है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।